आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, a dog weighing 5 kg is standing on a flat boat that is 10 meters from the shore. It walks 4 meter on the boat towards the shore and then halts. Okay, यहाँ पे और क्या दिया हुआ है, the boat weights 20 kg and one can assume that there is no friction between it and water. और हमें यहाँ फाइंड करना है the dog from the shore at the end of this time. देखिए यहाँ पे क्या है, एक flat boat है जो कि शोर के पास खड़ी हुई है, ठीक है, और उसी बोट के ऊपर एक डॉग है जिसका वेट क्या है, 5 kg। उस वो शोर से कितनी डिस्टेंस पे है, 10 मीटर्स के डिस्टेंस पे है, ठीक है। अब ये डॉग क्या करता है, चलना चालू करता है टूवर्ड्स शोर। कितना चलता है ये, फोर किलो फोर मीटर चलता है, ठीक है, और फिर उसके बाद रुक जाता है, ठीक। यहाँ पे हमें बोट का वेट भी दिया हुआ है, वो कितना है, 20 kg, ठीक है। और यहाँ पे हमें कंडीशन दे रखी है कि कोई भी फ्रिक्शन नहीं है बोट और वाटर के बीच में, ठीक। अब हमें यहाँ पे क्या फाइंड करना है, हमें फाइंड करना है the dog from the shore at the end of this time. ये 4 मीटर चलने के बाद डॉग शोर से कितनी दूरी पर रहता है, ये हमें फाइंड करना है। देखिए यहाँ पे हमें ऑप्शंस दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर ए क्या है, 3.4 मीटर के डिस्टेंस पे रहता है। ऑप्शन नंबर बी क्या है, 6.8 मीटर के डिस्टेंस पे डॉग ऑफ शोर से रहता है। सी सी क्या है ऑप्शन, 12.6 मीटर। डी क्या है, 10 मीटर। आइए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पे ये हमारा शोर का एरिया हो गया, ठीक है। इसी से कुछ दूरी पर एक बोट है, ये हमारी एक बोट है सपोज, ठीक। इसके ऊपर ये इस पॉइंट पे जो है हमारा डॉग है, ठीक, डॉग है। अब ये क्या करता है, हमें यहाँ पे मास ऑफ डॉग कितना दिया हुआ है, मास ऑफ डॉग ये दिया हुआ है 5 kg, ठीक है। मास ऑफ बोट कितना दिया हुआ है, ये सपोज बोट का सीजी है। मास ऑफ बोट कितना दिया हुआ है, ये हमें दिया हुआ है 20 kg, ठीक है। इनिशियल कंडीशन के बाद अब क्या करता है डॉग, इस पॉइंट से चलना चालू करता है शोर की तरफ। कितना चलता है ये, ये दिया हुआ है, देखिए 4 मीटर टूवर्ड्स शोर, शोर की तरफ ये 4 मीटर्स चलना चालू करता है, ठीक। स्टार्टिंग कंडीशन पे क्या था, जो डॉग था वो शोर से कितने डिस्टेंस पे था, 10 मीटर्स के डिस्टेंस पे था, 10 मीटर।
ठीक है, ये शोर है हमारा। शोर क्या होता है? समुद्र का किनारा मान लीजिए, ठीक है, ये हो गया। अब नेक्स्ट कंडीशन पे क्या हो जाएगा? देखिए, जैसे ही हमारा डॉग टूवर्ड शोर चलेगा तो हमारी बोट जो होगी वो क्या होगी? थोड़ा सा शिफ्ट करेगी राइट की तरफ पे, ठीक है। ये हमारी जो बोट है वो शिफ्ट कर जाएगी। ये कितना डिस्टेंस शिफ्ट कर जाएगी? ये एक्स डिस्टेंस शिफ्ट कर जाएगी। ये हमारी बोट थी, ठीक है। ये हमारा डॉग जो था वो फोर मीटर चल चुका है, तो ये हमारी जो बोट है ये इसकी सीजी ये है, ठीक है। ये एक्स डिस्टेंस मूव कर गई है राइट की तरफ पे, ठीक है। देखते हैं, आइए। तो हमारा एक्चुअल डिस्टेंस कितनी डॉग ने चली? Actual distance moved by dog, ये क्या जाएगा? फोर माइनस एक्स, ठीक है। ये कितना चला था? फोर चला था, ठीक है। तो ये डिस्टेंस टोटल एक्चुअल कितनी हो गई? फोर माइनस एक्स, ठीक। अब यहाँ पे हमें कोई एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है क्या? क्योंकि यहाँ पे कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा है, तो सेंटर ऑफ मास जो होगा बोट का वो रेस्ट कंडीशन पे रहेगा, यानी कि centre of mass mass change नहीं होगा, ठीक है। Because there is no external force, external force, centre of mass will be at rest, okay, ये हो जाएगा। अगर सेंटर ऑफ मास चेंज नहीं हो रहा है तो हम क्या लिख सकते हैं? M one into X one is equal to M two into X two, ठीक है, लिख सकते हैं। अब देखिए एम वन क्या है हमारा? मास ऑफ डॉग, ठीक। तो इसी को हम लिख लेते हैं M into D, M D into X one is equal to ये मास ऑफ बोट आ जाएगा M B into X two, ठीक। मास ऑफ डॉग कितना था? फाइव। एक्स वन डिस्टेंस कितना चला? एक्चुअल डॉग कितनी डिस्टेंस चला है? फोर माइनस एक्स, तो ये आ गया multiply four minus x. Mass of boat कितना है? 20 के जी। ये कितनी डिस्टेंस मूव हुई है? एक्स डिस्टेंस, ये बोट एक्स डिस्टेंस मूव हुई है।
ठीक, तो यहाँ से इसको हमने कैलकुलेट किया तो ये कितना आ गया, twenty minus five x is equal to twenty x. तो एक्स कितना आ गया, एक्स इज इक्वल टू आ गया हमारा twenty divided by twenty five, यानी कि बोट हमारा कितना राइट साइड पे मूव हुई, twenty by twenty five metres. अब हमें क्या पूछ रखा है देखिए इस क्वेश्चन में, जो हमारा डॉग है उसकी लोकेशन पूछ रखा है सोर से कितनी है, ठीक है, ये फाइनल कंडीशन पे ये हमें पूछ रखा है। आइए इसको देखते हैं तो कितनी डिस्टेंस हो जाएगी। देखिए distance from shore, initial distance कितनी थी, देखिए टेन थी, ठीक है। अब क्या हुआ, डॉग ने सोर की तरफ पे चलना चालू किया, ये डॉग ने कितनी डिस्टेंस चली, देखिए फोर डिस्टेंस चली, तो ये डिस्टेंस माइनस होगी, माइनस फोर किया हमने। अब क्या हुआ, बोट खुद भी राइट साइड पे मूव हो गई, कितनी डिस्टेंस, एक्स डिस्टेंस, तो एक्स कितना आ गया था, twenty divided by twenty five, ये ऐड करेंगे, ठीक है, ये ऐड होगा क्योंकि ये बोट जो है हमारी राइट साइड पे मूव हो जा रही। बस इसको सॉल्व कर लिया हमने, तो ये आ गया two fifty minus hundred, LCM ले लिया, plus twenty divided by twenty five, ठीक है, इसको सॉल्व किया हमने तो ये हमारा कितना आ गया, सिक्स पॉइंट एट मीटर, ये हमारा आंसर हो गया। आइए देखते हैं कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है। ये option number B is our correct answer. Means final condition पे जो डॉग की सोर्स डिस्टेंस रहेगी वो कितनी रहेगी, six point eight metre. Okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।